Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे article से रिलेटेड। तो जितने भी इंपॉर्टेंट articles हैं हमारे indian constitution में जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं या फिर बार बार रिपीट होते हैं, उन सभी को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो article का पूरा जो टॉपिक होता है वो आपका इसी सेपरेट वीडियो में कवर हो जाएगा। इस वीडियो में आपको इंग्लिश में साथ साथ हिंदी में भी कंटेंट कवर कराया जा रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जितने भी आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स रहेंगे उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। हर एक क्वेश्चन को लिंक करके तैयार किया गया है जिससे कि क्वेश्चंस आपको लंबे समय तक तैयार रहें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन स्टार्ट होगा article 1 से। Article 1 of the Indian constitution is related to. तो भारतीय संविधान का जो पहला अनुच्छेद है वो किस चीज से रिलेटेड है? तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा name and territory of the union. तो नेम और टेरिटरी जो है यूनियन की, उसके बारे में बताया गया है आपके article 1 में। अगर यहाँ पे बात करी जाए तो article 1 जो आपका पार्ट 1 होता है, पार्ट जो होते हैं उनको भी आपको ध्यान रखना है। तो पार्ट 1 जो है वो होता है आपका यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, जिसमें article आते हैं article 1 से article 4 तक। article 1 हमने कवर कर लिया, name and territory of the union. अब article 2 क्या होता है? तो admission and establishment of the new state. तो एडमिशन हो गया, जो नई स्टेप, जो नई स्टेट है उसको स्टैब्लिश करने का हो गया, ये बताया गया आपके article 2 में। article 3 में क्या बताया गया है? तो फॉर्मेशन, हम किसी नई स्टेट को फॉर्म कर रहे हैं किसी और स्टेट से अलग करके, या फिर कोई नए एरिया उसकी ऑल्टरेशन हो रहा है, एरिया को बढ़ा रहे हैं, बाउंड्रीज चेंज हो रही हैं, या फिर जो अभी हमारी करंट टाइम में स्टेट है उसका नाम बदला जा रहा है, ये आपका आता है article 3 में। तो ये आपके पार्ट 1 के अंदर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, definition of the state comes under which article of the Indian constitution. तो स्टेट डेफिनेशन जो होती है ये आपके कौन से indian constitution के article में आती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 12। article 12 में आता है आपका डेफिनेशन ऑफ स्टेट, और ये जो आता है आपका, ये आता है आपका fundamental rights के अंदर। जो fundamental rights होते हैं वो आपके आते हैं article 12 से लेके article 35 तक, और पार्ट 3 जो होता है वो होता है आपका fundamental rights से रिलेटेड। तो ये आपका हो गया article 12। Article 17 of the Indian constitution is related to. तो article 17 जो है indian constitution का, ये किस चीज से रिलेटेड है? तो आपका आंसर हो जाएगा abolition of untouchability. Abolition of untouchability जो होता है, पहले जो छुआछूत की जो ये प्रथा चल रही थी कि जो गरीब तंग, जो गरीब तंगे के लोग होते हैं, जो लोअर कास्ट के लोग होते हैं उनको टच नहीं किया जाता। तो उसको हटाने की वजह से उसको हटाना article 17 में बताया गया है और ये एक कानूनी अपराध बताया गया है article 17 में। अब ये जो articles होते हैं, जैसे राइट टू इक्वालिटी जो होता है हमारा, ये होता है article 14 से article 18 के अंदर। तो अगर इनकी बात करी जाए तो article 14 से 18 अगर हम बात करें तो article 14 जो आता है आपका, ये होता है इक्वालिटी बिफोर लॉ। ये जो सब हैं ये इक्वालिटी से रिलेटेड आपके राइट्स रहेंगे। फिर आता है आपका article 15 जिसमें बताया गया है prohibition of discrimination on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। जो भी आपका डिस्क्रिमिनेशन किए जाते हैं रिलीजन से रिलेटेड, रेस से रिलेटेड, कास्ट से रिलेटेड, प्लेस से रिलेटेड, सेक्स से रिलेटेड, तो वो बताया गया है article 15 में। फिर article 16 में बताया गया है आपका equality of opportunity in matters of public employment. तो जो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट होती है उसमें हर एक व्यक्ति को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, ये बताया गया है article 16 में। article 17 हमारा क्वेश्चन ही हो गया। अगर article 18 की बात करी जाए तो अबोलिशन ऑफ टाइटल्स बताया गया है आपके article 18 में। इसमें article 17 और जो article 18 है ये काफी ज्यादा आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, protection of life and personal liberty comes under which article. तो प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ और पर्सनल लिबर्टी ये कौन से article में बताया गया है? अब जो हमारे पहले अगर बात करी जाए कि हमारे fundamental rights कितने होते हैं, तो हमारे सात fundamental rights थे इनिशियल टाइम में, लेकिन उसमें एक फंडामेंटल राइट को हटा दिया गया और अब करंट टाइम में हमारे indian constitution में करंट टाइम में छह fundamental rights हैं। जो राइट टू प्रॉपर्टी, जो सातवां फंडामेंटल राइट था राइट टू प्रॉपर्टी, उसको हटाया गया था, रिमूव किया गया था fundamental rights की लिस्ट से, कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो forty fourth amendment act of 1978 के थ्रू जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसको फंडामेंटल राइट से हटाया गया था। और ये सभी क्वेश्चन आपके हम कवर कर रहे हैं fundamental rights से रिलेटेड ही। जो fundamental rights होते हैं ये आपके article 12 से article 35 तक आते हैं। अब protection of life and personal liberty कौन से article का रहेगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा article 21। article 21 में बताया गया है आपका protection of life and personal liberty. और आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि इमरजेंसी के टाइम पे कौन से दो articles हैं जो कि सस्पेंड नहीं होते, बाकी जितने articles होते हैं वो सस्पेंड हो जाते हैं, सिर्फ ये दो articles होते हैं जो कि सस्पेंड नहीं होते। तो उन दोनों articles का नंबर कौन-कौन से articles हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताने हैं। अब अगर यहाँ पे बात करी जाए तो article जो ये हम कवर कर रहे हैं ये आपके आते हैं राइट टू फ्रीडम में। और राइट टू फ्रीडम में जो articles आते हैं ये article 19 से article 22 तक आते हैं। तो article 19 की अगर बात करी जाए तो ये गारंटी करता है सभी सिटीजन्स को सिक्स राइट्स, जो हमारे छह राइट हैं उनको गारंटी दी जाती है कि ये सब सिटीजन्स के लिए राइट्स हैं।
उसके अलावा फिर हमारा article 20 आता है जो कि protection in respect of conviction for offences. तो ऑफेंसेस में जो कन्विक्शन होता है उसमें भी रेस्पेक्ट दी जाएगी, प्रोटेक्शन दिया जाएगा ऑफेंसर को। तो ये बताया गया है article 20 में। 21 हमारा हो गया protection of life and personal liberty. Article 22 क्या होता है? तो protection against arrest and detention in certain cases. तो आप कोई केस से रिलेटेड आपको डिटेंशन मिल सकता है, अरेस्ट किया गया है तो उसके अगेंस्ट भी आपको प्रोटेक्शन दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, वो article 22 में आता है। Prohibition of employment of children under 14 in factories and mines comes under which article? तो एक आपका ये लॉ बनाया गया है, एक article में बताया गया है कि जो चिल्ड्रंस हैं, जो 14 साल से छोटे बच्चे हैं, वो किसी फैक्ट्री में या फिर किसी माइन में काम नहीं कर सकते, ये बताया गया है आपके कौन से article में। तो आपका आंसर हो जाएगा article 24। Article 24 में ये बताया गया है। अब ये होता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, जिसमें दो article आते हैं आपके, article 23 और article 24। अगर article 23 की बात करी जाए तो prohibition of traffic in human being and forced labour. तो ह्यूमन बीइंग जो होते हैं, उनमें जो ट्रैफिकिंग होती है लोगों की, और जो लेबर्स होते हैं उनको ट्रैफिकिंग किया जाता है, पैसे में खरीदा जाता है, तो ये सब जो होते हैं ट्रैफिकिंग जो होती है ह्यूमन बीइंग की या फिर फोर्स्ड लेबर की, वो बताई गई है आपकी article 23 में। Freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion comes under the article. तो अंतकरण की स्वतंत्रता, धर्म का स्वतंत्र व्यवसाय, आचरण और प्रचार प्रसार अनुच्छेद के अंतर्गत आता है। तो कौन से article में ये चीजें आती हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा article 25। Article 25 में ये आता है। और ये हमारे जो articles होते हैं 25 हो गया, 26, 27, 28, ये हमारे चार articles होते हैं जो कि राइट और right to freedom of religion, जो हमारा रिलीजन है उसका जो फ्रीडम है उसके बारे में बताया गया है इन articles में। अब articles की अगर बात करी जाए, 25 हमने कवर कर लिया। article 26 क्या होता है? तो freedom to manage religious affairs, ये आपके article 26 में बताया गया है। 27 में बताया गया है freedom as to pay taxes for promotion of any particular religion. फिर 28 में आता है आपका freedom for attending religious instructions. ये आपके articles हो गए right to freedom of religion के। अब article 32 जो है ये आपका आता है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जाम्स में काफी पूछा जाता है। तो remedies for enforcement of fundamental rights, ये आपका article 32 में बताया गया है।
अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं STATIC GK की एक टॉपिक वाइज ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि इसमें ये 14 से 15 टॉपिक्स कवर किए गए हैं जिनसे एग्जाम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आप इसको जरूर बाय कर लें। इंटरेस्ट, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। अगर डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, organisation of a village panchayat comes under which article. तो विलेज पंचायत की जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो उसका फॉर्मेशन है, वो कौन से article के अंडर आता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 40। तो यहाँ पे article 40 आ गया। अब ये पार्ट 4 की बात करी जा रही है। पार्ट 4 में क्या होता है, तो directive principles of state policy हमारे स्टार्ट हो चुके हैं, जो कि article 36 से लेके article 51 तक आते हैं। तो इसमें article 40 होता है आपका organisation of a village panchayat से रिलेटेड। अब डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स की जो बात कर रहे हैं हम, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट जो article 40 से रिलेटेड आसपास के जो हमारे articles हैं उनको देख लेते हैं। तो article 39 ए ये किस चीज से रिलेटेड है? तो equal justice and free legal aid, हर किसी को इक्वल जस्टिस मिलना चाहिए और फ्री लीगल एड मिलनी चाहिए। article 43 में क्या बताया गया है? तो जो लिविंग वेजेस दी जाती हैं और भी जो कुछ चीजें दी जाती हैं उनके वर्कर्स से रिलेटेड, वो बताया गया है आपका article 43 में। Provision for free and compulsory education for children comes under which article. तो जो प्रोविजन है, जो प्रावधान है फ्री में एजुकेशन, जो एक कंपलसरी एजुकेशन है कि इतने बच्चों को इतनी एजुकेशन जो है ये फ्री में प्रोवाइड कराई जानी चाहिए, ये जो बताया गया है ये आपका कौन से article के अंडर आता है? तो आपका आंसर हो जाएगा article 45। article 45 में आता है आपका फ्री और कंपलसरी एजुकेशन बच्चों के लिए, ये बताया गया है। अगर यहां से रिलेटेड बात करी जाए तो article 44 जो कि होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अभी सिर्फ करंट टाइम में ये गोवा स्टेट में ही एप्लीकेबल है और ये अभी करंट टाइम में काफी ज्यादा चर्चित भी चल रहा है, इसलिए एग्जाम्स में आगे देखने को मिल सकता है। फिर आपका article 46 आता है जिसमें कि promotion of educational and economic interest of schedule caste, schedule tribe और ओबीसी। तो ये जो तीनों कास्ट होती हैं एससी, एसटी और ओबीसी, इनके जो एजुकेशनल और इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं उसके प्रमोशन के लिए article 46 बनाया गया है। Organisation of agriculture and animal husbandry comes under which article. तो कृषि और पशुपालन का जो संगठन है ये किस article के अंडर आता है? तो आपका आंसर हो जाएगा article 48। तो article 48 में आपका बताया गया है organisation of agriculture and animal husbandry के बारे में। अगर यहां से रिलेटेड बात करी जाए तो article 47 इंपॉर्टेंट रहता है, duty of the state to raise the level of nutrition and the standard of living and to improve public health. तो पब्लिक जो है उनकी हेल्थ को अच्छा करने के लिए, इंप्रूव करने के लिए न्यूट्रिशन का लेवल बढ़ाना, स्टैंडर्ड जो है लिविंग का उसको बढ़ाना, इसके बारे में बताया गया है article 47 में। article 49 में बताया गया है आपका protection of monuments and places and objects of natural importance. तो हमारी जो हेरिटेज साइट्स हैं, जो हमारी पुरानी साइट्स हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, प्लेसेस हैं, ऑब्जेक्ट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करना, जिससे कि जो हमारी आने वाली जनरेशन है उनको भी उस चीज़ के बारे में बताया जा सके, उनको भी वो चीज़ें दिखाई जा सके, इसके लिए article 49 बनाया गया है। article 50 में क्या आता है, तो article 50 में separation of judiciary from the executive, judiciary power और एग्जीक्यूटिव पावर्स को अलग-अलग बताया गया है कि ये सेपरेट हैं, तो वो आपका article 50 में आता है। article 51 में क्या आता है, तो promotion of international peace and security, तो इंटरनेशनली पीस और सिक्योरिटी को बढ़ावा देने के लिए article 51 लाया गया है। Fundamental duties comes under which article? Most most important question है, एग्जाम्स में काफी ज्यादा देखा जाता है आपका ये क्वेश्चन। तो फंडामेंटल ड्यूटीज जो होती हैं आपकी, ये कौन से article में आपके आती हैं, गिनी जाती हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा article 51 ए। article 51 ए में आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज आती हैं। अगर फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करी जाए तो पार्ट फोर ए, पार्ट फोर ए में आती है आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज, article हो जाएगा, article हो जाएगा 51 ए। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमने फंडामेंटल ड्यूटीज को कौन सी कंट्री से बोरो किया है, तो आपका आंसर हो जाएगा यूएसएसआर। अगर आपको ऑप्शन में यूएसएसआर मिलता है तो आपका करेक्ट आंसर है, अगर आपको रशिया मिलता है तो रशिया आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है कि फंडामेंटल ड्यूटीज को कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू लाया गया था। इससे पहले हम पहले इसकी रिकमेंडेशन की बात करते हैं कि कौन सी आपकी रिकमेंडेशन थी, कमेटी थी जिसके द्वारा रिकमेंड किया गया था फंडामेंटल ड्यूटीज को। तो फंडामेंटल ड्यूटीज को आपका स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, रिकमेंड किया गया था। अब जो फंडामेंटल ड्यूटीज होती हैं हमारी टोटल 11 फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, जिसमें कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट जो लाया गया था 1976 में, उसके द्वारा हमारी 10 फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया था। उसके बाद हमारा एट्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था 2002 में, जिसके द्वारा एक और फंडामेंटल ड्यूटी है जिसको ऐड किया गया। तो टोटल हमारी 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है, 10 ऐड करी गई फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू और एक ऐड करी गई एट्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। तो इनका आपको जरूर ध्यान रखना है, एग्जाम्स में ये भी पूछा जाता है। तो अभी करंट टाइम में 11 फंडामेंटल ड्यूटीज हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, the president of India comes under which article. तो प्रेसिडेंट जो है इंडिया के जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन से article के अंडर आते हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आप अगर इस क्वेश्चन की बात करी जाए तो हमारा आंसर हो जाएगा article 52। article 52 में आते हैं, बताया गया है कि हमारे भारत में एक प्रेसिडेंट भी होने चाहिए। अब अगर इसकी बात करी जाए तो पार्ट 5 में ये आता है। पार्ट 5 जो होता है वो होता है द यूनियन, यूनियन का जो होता है वो होता है पार्ट 5। और कितने article आते हैं तो article 52 से लेके article 51, 51 तक आपके आते हैं पार्ट 5 में। और ये जो, और ये जो पार्ट रहेगा इससे काफी सारे क्वेश्चंस होते हैं जो कि एग्जाम्स में डायरेक्ट बनते हैं। अब इससे रिलेटेड अगर बात करी जाए तो article 52 हमने पढ़ लिया, प्रेसिडेंट होने चाहिए इंडिया के। फिर article 53 में बताया गया है executive power of the union, union की जो एग्जीक्यूटिव पावर है उसके बारे में। article 54 में जो इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का उसके बारे में बताया गया है। फिर article 72 में जो प्रेसिडेंट के पास पार्डनिंग की पावर होती है उसके बारे में बताया गया है। Procedure for impeachment of president comes under which article? तो जो प्रेसिडेंट है उनको हटाने का जो प्रावधान है, उनको, उनका जो महाभियोग होता है उससे रिलेटेड जो आपका article है वो कौन सा रहेगा? तो आपका आंसर हो जाएगा article 61। article 61 में बताया गया है इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट के बारे में। अगर और कुछ बात करी जाए तो प्रेसिडेंट का जो इंपीचमेंट होता है, जो प्रेसिडेंट को हटाने का प्रावधान होता है, इसका जो प्रोसेस होता है वो काफी लंबा प्रोसेस होता है और उसमें जो टाइम पीरियड होता है, एक टाइम होता है कि उससे पहले आपको प्रेसिडेंट को ये बताना होगा कि उनको हटाया जा रहा है। तो वो जो टाइम पीरियड होता है वो हमने पीछे काफी बार अपनी चैनल पे कवर किया है। तो आपको वो टाइम बताना है कि कितने दिन पहले नोटिस देना पड़ेगा, तो वो जो टाइम रहेगा वो आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the vice president of India comes under which article? तो वाइस प्रेसिडेंट भी होने चाहिए इंडिया के, ये कौन से article में बताया गया? तो आपका आंसर हो जाएगा article 63। article 63 में बताया गया है कि भारत के एक वाइस प्रेसिडेंट होने चाहिए। अगर इससे रिलेटेड बात करी जाए तो article 64 में बताया गया है कि वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं आपके राज्यसभा के। राज्यसभा को काउंसिल ऑफ स्टेट्स के नाम से भी जाना जाता है। article 66 में बताया गया है इलेक्शन के बारे में वाइस प्रेसिडेंट का। वाइस प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है वो article 66 में बताया गया है। Attorney general for India comes under which article? तो भारत का महान्यायाधीश जो होते हैं वो कौन से article में आते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 76। article 76 में बताया गया है आपका अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। अगर यहां बात करी जाए तो कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है, पार्लियामेंट का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कौन से article में बताया गया? तो article 79 में। फिर जो हमारा राज्यसभा बना है उसका जो कंपोजिशन हुआ है वो कौन से article में आता है? article 80 में। फिर जो लोकसभा को कंपोजिशन है वो आता है आपका article 81 में। फिर जो ड्यूरेशन होता है, जो ड्यूरेशन होता है हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट का, कि लोकसभा का इतना ड्यूरेशन रहेगा, राज्यसभा का इतना रहेगा, वो आपका article 83 में बताया गया है। ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में इनमें से पूछ लिया जाता है, तो सबको आप ध्यान रखें। लाइन वाइज कवर किए गए हैं, क्वेश्चन से रिलेटेड क्वेश्चंस बनाए गए हैं, तो आप उसको लिंक करके याद रख सकते हैं।
Speaker and deputy speaker of the house of people comes under which article. तो हाउस ऑफ पीपल जो होता है वो आपका होता है लोकसभा, और हाउस ऑफ स्टेट जो होता है, जो हमने पीछे कवर किया था अपना, वो हमारा होता है किसका, राज्यसभा का। तो ये आपको council of state, council of state होता है राज्यसभा और हाउस ऑफ पीपल होता है लोकसभा। तो लोकसभा के स्पीकर और डिप-, और डिप्टी स्पीकर कौन से article के अंडर आते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 93। article 93 में बताया गया है लोकसभा के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बारे में। Definition of money bill comes under which article. हर किसी को पता होता है, लेकिन एग्जाम्स के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में लगातार पूछा जाता है, आपको एक बार जरूर देखने को मिलेगा। तो मनी बिल जो होता है, जो धन विधेयक होता है, उसका जो, अ, डेफिनेशन है, जो उसकी परिभाषा है, वो कौन से article में बताई गई है? तो आपका आंसर हो जाएगा article 110। article 110 में ये बताया गया है। अगर इससे रिलेटेड बात करी जाए तो यहाँ पे एक क्वेश्चन होता है article 109 और article 110 का, जिसमें काफी कंफ्यूजन हो जाता है। और पीछे आपका जो ssc का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें आपका पूछा गया था स्पेशल प्रोसीजर जो है रेस्पेक्ट में मनी बिल के, वो कौन से article में आता है। तो यहाँ पे सभी लोगों ने मनी बिल देख के article 110 पे क-, टिक कर दिया था, लेकिन यहाँ आपका क्वेश्चन गलत हो गया। तो article 109 में आता है आपका special procedure in respect of money bill. ये आपको ध्यान रखना है, दोनों अलग-अलग क्वेश्चन है। वहां पे डेफिनेशन की बात करी जाती है article 110 में। article 112, 112 जो है ये आपका एनुअल फाइनेंशियल बजट से रिलेटेड है। article 114 होता है आपका अप्रोप्रिएशन बिल से related. Establishment of supreme court comes under which article. तो सुप्रीम कोर्ट का जो एस्टेब्लिशमेंट किया गया है, जो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई है, वो कौन से article में बताई गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 124। तो article 124 जो है ये सुप्रीम कोर्ट की एस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड आपका रहेगा। अगर यहाँ पे बात करी जाए तो ये सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। article 123 जो होता है ये होता है आपका power of the president to promulgate ordinance during recess of parliament. तो पार्लियामेंट की जब रेसेस चल रही होती है उसके टाइम पे प्रेसिडेंट के पास पावर होती है प्रमोगेल, प्रमोलगेट करने की ऑर्डिनेंस को, ऑर्डिनेंस को लागू करने की। तो ये एक स्पेशल पावर है प्रेसिडेंट के पास। फिर article 125 में बताया गया है जजेस की सैलरी के बारे में। सुप्रीम कोर्ट के जजेस हो गए, हाई कोर्ट के जजेस हो गए, उनकी भी सैलरीज जो होती हैं वो एक article है हमारा जिसके मुताबिक वो डिसाइड करी जाती हैं, तो वो होती हैं आपकी article 125। article 129 रहेगा आपका supreme court to be a court of record. तो सुप्रीम कोर्ट जो होता है ये एक कोर्ट होता है रिकॉर्ड का। ऐसे ही हाई कोर्ट जो होता है वो भी एक रिकॉर्ड होता है, वो भी एक कोर्ट होता है रिकॉर्ड का, वो हम आगे कवर करेंगे। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की बात की जा रही है।
फिर article 130 होता है, ये होता है seat of the Supreme Court. Supreme Court में जो सीट होती हैं वो कितनी है, उनसे रिलेटेड जो बात करी जाती है वो article 130 में रहेंगी। फिर article 137 जो है ये आपका रिलेटेड है रिव्यू ऑफ जजमेंट और orders by the Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट ने अगर कोई ऑर्डर दे दिया और उस पर रिव्यू करना है, लोगों की कंप्लेन आ रही है या फिर उससे रिलेटेड विरोध हो रहा है, तो उसके लिए रिव्यू के लिए बताया गया है, जजमेंट जो है, जो ऑर्डर दिया गया उसको रिव्यू करने के लिए article 137 में बताया गया है। Comptroller and Auditor General of India comes under which article? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कैग ऑफिसर जो है इंडिया के वो होने चाहिए, ये कौन से article में बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 148। Article 148 आपका रिलेटेड है Comptroller and Auditor General of India से। अगर इसकी बात करी जाए तो article 141 देख लेते हैं। तो decision of the Supreme Court of India binding all the courts. तो जो डिसीजन है, जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो भी डिसीजन दिया गया वो हर एक कोर्ट को मानना पड़ेगा, हाई कोर्ट को भी मानना पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं, हर किसी को सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है वो मानना पड़ेगा, ये सभी कोर्ट्स को ये बताया गया है article 141 में। फिर article 149 में बताया गया है ड्यूटीज और पावर जो होती हैं Comptroller and Auditor General of India की, ये बताया गया है आपका article 149 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Governors of state comes under which article. तो यहाँ पे स्टेट्स की बात होने लगी। पीछे जो हम क्वेश्चंस कवर कर रहे थे वो आपके यूनियन के क्वेश्चंस थे, जो यूनियन आपकी गवर्नमेंट है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस थे, जो कि article 52 से 151 तक आते हैं। जो स्टेट के होते हैं, जो स्टेट articles हैं, जो स्टेट का पार्ट 6 आता है, पार्ट 6 में हम कवर करते हैं स्टेट्स को, जो कि article 152 से लेके article 237 तक गिने जाते हैं। अब ये article जो है आपका स्टेट से रिलेटेड आ गया, तो आपका आंसर हो जाएगा article 153। Article 153 में बताया गया है गवर्नर ऑफ स्टेट्स के बारे में, जो स्टेट्स के गवर्नर होते हैं उनको article 153 में कवर किया गया है। अब अगर गवर्नर्स की बात करी जाए तो 154 में बताया गया है जो एग्जीक्यूटिव पावर्स होती हैं गवर्नर की, उसके बारे में। फिर article 161 में बताया गया है पार्डनिंग पावर जो होती है गवर्नर की। अब गवर्नर जो होते हैं ये एक तरीके के जो प्रेसिडेंट होते हैं उनके स्टेट में रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। तो जैसी पावर प्रेसिडेंट के पास होती है यूनियन के सेंट्रल के रूप में, उसी तरीके की पावर गवर्नर के पास होती है स्टेट के रूप में। तो जैसे पार्डनिंग पावर प्रेसिडेंट के पास भी होती है, उसी तरीके से गवर्नर के पास भी पार्डनिंग पावर होती है स्टेट के रूप में। फिर article 165 आता है आपका advocate general of the state से रिलेटेड। Article 213 में बताया गया है power of governor to promulgate ordinance, और यही पावर सेम किसके पास भी होती है, प्रेसिडेंट के पास भी होती है।
High courts for states comes under which state? तो स्टेट के जो हाई कोर्ट्स होते हैं, जैसे सुप्रीम कोर्ट की बात करी गई हमारी यूनियन में, तो ऐसे ही स्टेट के लेवल पे जो हाई कोर्ट्स होते हैं वो कौन से article में बताए गए हैं? तो हमारा आंसर है article 214। article 214 में बताया गया है हाई कोर्ट्स के बारे में। अब article 215 जो है, 215 जो है, इसमें high courts to be a court of record, जैसे हमने पीछे कवर किया था कि supreme court to be a court of record, ऐसे ही दो हज़ार दो, ऐसे ही 215 article में बताया गया है high court to be a court of record. Article 226 जो है ये power of high court to issue certain writs. Writs जो होते हैं, पाँच रिट्स होती हैं, वो हाई कोर्ट के द्वारा पावर होती है उसके पास रिट्स को इशू करने की। फिर article 233 होता है, ये अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जजेस से रिलेटेड होता है। अब यहाँ पे इसके बाद कुछ पार्ट्स हैं जो जिनके articles कम पूछे जाते हैं, लेकिन ये जो पार्ट्स होते हैं ये अपने आप में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं जिनसे एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं आपके। तो अगर आपकी पहली बात करी जाए कि पहला जो हमारा रहेगा पार्ट सेवन, पार्ट सिक्स तक हमने कवर कर लिया, अब पार्ट सेवन की बात करी जा रही है तो सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट जो लाया गया था 1956 में, उसके द्वारा हटा दिया गया था आपका पार्ट सेवन को, जिसमें कि article 238 आता है आपका। तो पार्ट सेवन को रिपील कर दिया गया है, हटा दिया गया है हमारे indian constitution से। उसके बाद हमारा पार्ट एट आता है जिसमें कि द यूनियन टेरिटरीज जो हैं, जो हमारी यूटीज हैं, उनके बारे में बताया गया है, जो कि article 239 से लेकर 242 के बीच में आती हैं। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है पार्ट नाइन हमारा, जो कि पंचायत के बारे में बताता है article 243 से लेके article 243 ओ तक। ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम्स के लिए। फिर part nine A most important रहेगा, ये आपका आता है म्युनिसिपैलिटीज से रिलेटेड, जिसमें कि article रहेंगे 243 पी से लेके 243 जेड जी तक। फिर पार्ट टेन की बात करी जाए तो शेड्यूल और ट्राइबल एरियाज जो होते हैं वो आपके आते हैं article 244 में। पार्ट 11 की अगर बात करी जाए तो सेंटर और स्टेट के जो रिलेशंस हैं वो बताए गए हैं article 245 से लेके 263 के बीच में। तो ये सभी इंपॉर्टेंट रहते हैं। इसके बाद हमारा आता है पार्ट 12। पार्ट 12 में क्वेश्चंस होते हैं जो कि हम देखते हैं। तो फाइनेंस कमीशन जो है ये कौन से article के अंडर आता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा article 280। Article 280, article 280 में आता है आपका फाइनेंस कमीशन। जो पार्ट इलेवन, जो हमारा पार्ट 12 है ये आता है आपका article 264 से लेके article 300 ए के बीच में। तो इसमें 280 जो है आपका वो हो जाएगा फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड। अगर यहाँ पे बात करी जाए तो article 266 रहेगा आपका consolidation, consolidated fund and public accounts funds. Article 267 में बताया गया है कॉन्टिजेंसी फंड ऑफ इंडिया, जो इंडिया के कॉन्टिजेंसी फंड है वो आपके article 267 में बताए गए हैं।
Right to property comes under which article? तो राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया था हमारे fundamental rights में से। तो राइट टू प्रॉपर्टी आपका कौन से article में आता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 300 ए। article 300 ए में गिना जाता है आपका राइट टू प्रॉपर्टीज को। ये आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे article अगर 301 की बात करी जाए, article 301 से लेके article 307 ये आपके पार्ट 13 में आते हैं। article 301 में बताया गया है freedom to trade, commerce and intercourse. फिर article 302 में बताया गया है power of parliament to impose restriction on trade, commerce and intercourse. Public service commissions for union and for the state comes under which article? तो पब्लिक सर्विस कमीशन जो होती है वो यूनियन के लिए और साथ ही साथ स्टेट के लिए कौन से article में बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आपका article 315, article 315, 315 में बताया गया है आपके पब्लिक सर्विस कमीशन स्टेट और यूनियन के लिए। और ये आता है आपका article, ये आता है आपका पार्ट 14 में, जिसमें कि article 308 से लेके आपके article 323 तक कवर किए जाते हैं, जिसमें कि सर्विसेज अंडर सेंटर और स्टेट के बारे में कवर किया जाता है। अब यहाँ पे अगर बात करी जाए तो इससे रिलेटेड देखते हैं तो article 312 में बताया गया है सारी इंडिया की जितनी भी सर्विसेज हैं ऑल इंडियन सर्विसेज के बारे में। article 320 में बताया गया है functions of public service commission. तो यहाँ पे भी काफी ज्यादा कंफ्यूजन होता है article 320 में और article 315 में। 315 जो होता है ये public service commission for union and state के बारे में बताता है और उसके फंक्शंस जो होते हैं, जो पब्लिक सर्विस कमीशन के फंक्शंस होते हैं उसके बारे में article 320 बताता है। National commission for the SC and ST comes under which article? तो एस सी एस टी की जो कमीशन है, नेशनल कमीशन है, वो कौन से article में आती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 338। article 338 में बताया गया है आपका national commission for S C S T के बारे में। तो पहले हमारा पार्ट 14 तक हमने कवर कर लिया, फिर पार्ट, पार्ट 15 जो है हमारा वो होता है इलेक्शन से रिलेटेड, जिसमें article 324 से लेकर article 329 तक कवर किए जाते हैं। और पार्ट 16 जो है हमारा वो होता है आपका special provision to S C S T OBC minorities. तो इनसे रिलेटेड जो स्पेशल प्रोविजन होते हैं वो आपके पार्ट 16 में आते हैं। तो अगर आपको पार्ट्स भी ध्यान होंगे तो उससे भी आप क्वेश्चंस का जो अनुमान है article से रिलेटेड वो लगा सकते हैं। तो article 330 से लेके article 342 तक आपके आते हैं पार्ट 16 में, जिसका एक पार्ट रहेगा national commission for the S C S T. अगर यहाँ पे बात करी जाए तो article 324, article 324 आपका इलेक्शन से रिलेटेड है, 324 से लेके 329 तक। तो superintendence, direction and control of elections to be vested in an election commission. तो इलेक्शन कमीशन जो होती है उसके पास पावर होती है इलेक्शंस को कंट्रोल करने की, कंडक्ट कराने की, डायरेक्शन, डायरेक्शन देने की। तो ये बताया गया है आपका थ्री हंड्रेड, 324 article में।
फिर article 340 आता है आपका appointment of a commission to investigate the condition of backward classes. तो बैकवर्ड क्लासेस जो है उनकी जो कंडीशन है उसको इन्वेस्ट, उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए एक कमीशन तैयार करी जाती है, अपॉइंट की जाती है, उससे रिलेटेड article 340 आपका रहेगा। Official languages of the union comes under which article? तो ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो है यूनियन की, ये कौन से article में बताई गई हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा article 343। अब पार्ट 17 की यहाँ पे बात करी गई है, ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो हैं ये पार्ट 17 में आती हैं, जिसमें article 343 से लेके article 351 तक कवर किए जाते हैं। अब यहाँ पे अगर बात करी जाए तो article 345 मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ऑफिशियल लैंग्वेजेस और लैंग्वेजेस ऑफ अ स्टेट ये article 345 में आपकी आती है। फिर article 348 में बताया जाता है languages to be used in the Supreme Court and in the high courts. तो हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट्स में कौन सी लैंग्वेजेस यूज करी जाएंगी, ये article 348 में आता है। Proclamation of emergency, national emergency comes under which article? तो नेशनल इमरजेंसी आपके कौन से article में आती है? तीन टाइप की इमरजेंसीज हम पढ़ते हुए आ रहे हैं, अभी उनको कवर करेंगे। पहले नेशनल इमरजेंसी आती है आपकी article 352 में। इमरजेंसी जो होती है पार्ट 18 में आती हैं, जिसमें article 352 से लेके article 360 तक इनको कवर किया जाता है। अब अगर यहाँ पे बात करी जाए तो तीन, तीन इमरजेंसी हो गई, नेशनल इमरजेंसी article 352, फिर आती है article 356 में स्टेट इमरजेंसी जिसमें कि प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है। फिर article 360 में आती है आपकी फाइनेंशियल इमरजेंसी, जो कि अभी तक एक भी बार इंडिया में नहीं लगी है। फिर article 361 जो आता है आपका, ये मिसलेनियस में आता है, पार्ट 19 में आता है, article 361 से लेके article 367 तक, जिसमें कि प्रोटेक्शन है प्रेसिडेंट और गवर्नर्स की, इसके बारे में बताया गया है। फिर आपका आता है article 368। Article 368 most, most important question है, ये आपका पार्ट रहेगा पार्ट 20। ये भी आपको ध्यान रखना है कि पार्ट 20 जो होता है अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड होता है article 368। तो power of parliament to amend the constitution, जो पार्लियामेंट है उसके पास पावर होती है कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की। लोकसभा और राज्यसभा मिलके जो अपना पास करते हैं उसके द्वारा एक जो अमेंडमेंट होती है वो पास करा जाता है। ये आपका article 368 में बताया गया है। तो यहाँ तक हमारे जो है पार्ट 20 कवर हो गए। इसके बाद हमारा पार्ट 21 आता है, जिसमें कि जो स्पेशल पावर्स होती हैं स्टेट को वो दी जाती हैं, जैसे कि article 370 जो कि जम्मू एंड कश्मीर को दिया गया था, अब वो हटा दिया गया है। तो article 369 से लेके article 392 तक आपके पार्ट 21 में आते हैं। फिर पार्ट 22 जो कि आपका लास्ट पार्ट है उसमें आते हैं आपके article 392 से लेके article 395 तक। टोटल 395 articles हैं हमारे indian constitution में। और पार्ट की अगर बात करी जाए तो टोटल 22 पार्ट्स हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपके एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। अगर आपसे शेड्यूल पूछ लिए जाए कि शेड्यूल कितने हैं, तो टोटल हमारे शेड्यूल कितने हैं, 12, 12 शेड्यूल है हमारे indian constitution में। ये सब बातें आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके की वीडियोस, बिल्कुल डिटेल्ड वीडियोस आपको चैनल पे कवर की जाती हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और भी आगे आने वाले जो आपके एग्जाम्स रहेंगे उनके मुताबिक जो टॉपिक्स हैं उनकी वीडियोस भी आपको कवर करी जाएंगी, करंट अफेयर की वीडियोस में मिलेंगी आपको, हर तरीके की वीडियोस आपको चैनल पे प्रोवाइड कराई जाएंगी। अगर आपने अभी तक हमारी EBOOK'S- को बाय नहीं किया है तो हमारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके EBOOK'S- को बाय कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।